ललित और नंदिनी दोनों पति पत्नी होते हैं। नंदिनी पूरे तीन महीने से गर्भवती होती है। एक रात, क्या हुआ नंदिनी, तुम्हें नींद क्यों नहीं आ रही? ललित, मेरा आइसक्रीम खाने का बहुत मन कर रहा है, शायद इसीलिए मुझे नींद नहीं आ रही। अरे बस इतनी सी बात, मैं अभी तुम्हारे लिए आइसक्रीम लेकर आता हूँ। लेकिन ललित, रात के एक बज रहे हैं, इस समय तुम घर के बाहर मत जाओ और इस वक्त तुम्हें कहीं भी आइसक्रीम नहीं मिलेगी। अरे नंदिनी, तुम टेंशन मत लो, तुम्हें क्रेविंग्स हो रही है ना, तो आइसक्रीम तो मैं ला कर ही रहूंगा। हमारे कॉलोनी के बाहर एक नया मेडिकल शॉप खुला है जो चौबीसों घंटे चालू रहता है, तो आज मैं तुम्हारे लिए वहीं से आइसक्रीम लाऊंगा। लेकिन ललित, अभी जाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं बाद में खा लूंगी ना। टेंशन मत लो नंदिनी, मैं हूं ना, और उसमें कौन सी बड़ी बात है। I promise, मैं यूं गया और यूं आया। ललित आइसक्रीम लाने चला जाता है, लेकिन जब वो आइसक्रीम लेकर घर की ओर लौट रहा होता है तब उसका एक एक्सीडेंट हो जाता है और उसी में उसकी मौत हो जाती है। ललित, तुम मुझे और हमारे होने वाले बच्चे को इस दुनिया में अकेले छोड़कर नहीं जा सकते। मैं क्या करूंगी तुम्हारे बिना ललित? अपने ये मगरमच्छ के आंसू बहाना बंद कर दे, चुड़ैल कहीं की, खा गई मेरे बेटे को। नंदिनी, तुम्हारे कारण ही ललित की मौत हुई है, और नहीं तो क्या, ना तुम उसे आइसक्रीम लाने भेजती और ना ही मेरे छोटे भाई का एक्सीडेंट होता। मनहूस पनौती लड़की। ये आप सब क्या कह रहे हैं? मैंने ललित को बाहर जाने से मना ही किया था, लेकिन उसने मेरी एक नहीं सुनी और वो चला गया। नंदिनी पहले से ही अनाथ होती है, ससुराल के अलावा उसका कोई ठिकाना भी नहीं होता। ललित के जाने के बाद उसकी सास मंजू, जेठ विराज और जेठानी शिल्पा उस पर खूब अत्याचार करते हैं। एक दिन पंडित जी आकर नंदिनी के सिर पर हाथ रखते हैं और मंत्र जाप करते हुए उन्हें ये पता चलता है कि नंदिनी को बेटी होने वाली है। क्या ये आप कैसी बातें कर रहे हैं पंडित जी? नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। हाँ पंडित जी, इस घर में बेटा ही आएगा, हमारा भी तो एक बेटा है और इस घर में एक बेटी के लिए कोई भी जगह नहीं है। ये बात आप इतने दावे के साथ कैसे कह सकते हैं? और अगर बेटी पैदा भी होती है तो उसमें कौन सी बुरी बात है?
बेटी होगी तो घर में लक्ष्मी मैया आएगी। चुप रहो तुम और गिरा दो ये बच्चा। नहीं माँ जी, मैं ये बच्चा रखूंगी, चाहे बेटी हो या बेटा। मैं अपने पति की आखिरी निशानी को इस दुनिया में लाकर ही रहूंगी। नंदिनी के इस बर्ताव से सास बहुत ही गुस्सा हो जाती है और वो उसका हाथ मरोड़ती है और उसे दिन रात काम करवाती है। माँ जी, मैं बहुत थक गई हूँ, मेरी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं लग रही, मुझे आराम करने दीजिए। मेरी कोख में एक नन्ही जान पल रही है। हाँ तो मार डाल उस नन्ही जान को, वैसे भी हमें वो बच्चा नहीं चाहिए। एक तो मेरे बेटे को खा गई और तू ये चाहती है कि हम तुझसे अच्छे से पेश आए। जा काम कर और सुन, कल से रोजाना तुझे पचास लोगों का टिफिन पैक करना है। हाँ, माँ जी ने टिफिन सर्विस शुरू की है। उन्हें एक आश्रम से पचास लोगों का ऑर्डर मिल चुका है। अब रोजाना तुम्हें पचास लोगों का खाना बनाना होगा। तुम्हारे हाथ में बहुत स्वाद है, इसीलिए तुम ही ये काम करोगी। नहीं नहीं, ऐसा मत कीजिए। अगर मैं दिन रात यूं ही काम करती रही तो मेरे बच्चे की सेहत पर बुरा असर पड़ेगा। तेरा बच्चा जिए या मरे, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर तूने काम नहीं किया तो हम तुझे इतना मारेंगे, इतना मारेंगे कि तुझे तेरी नानी परनानी सब याद आ जाएगा, समझी तू? मंजू अब नंदिनी से पचास लोगों का खाना बनवाकर उससे पैसे कमाती है और उसे एक रुपया भी नहीं देती। लगातार इतना काम करने पर नंदिनी की तबीयत काफी खराब हो जाती है। माँ जी, मुझे कुछ पैसे दे दीजिए, मुझे डॉक्टर के पास चेकअप के लिए जाना है। तुझे तो एक फूटी कौड़ी नहीं दूंगी मैं। चल निकल यहाँ से और जाकर अपने काम कर। अगर तूने आज के सारे टिफिन पैक नहीं किए तो मैं तुझे सिर्फ एक रोटी का टुकड़ा दूंगी, समझी तू? और रात भर बाहर रखूंगी, फिर ठंड में कप कपाती रहना। लेकिन माँ जी, तुम्हारे कानपुर में हड़ताल चल रही है क्या नंदिनी? जाओ, जाकर अपना काम करो और जल्दी से हाथ चला, आज टाइम बहुत कम है। वो लोग लाचार नंदिनी को घर के बाहर निकलने ही नहीं देते और उसके साथ नौकरों से भी बदतर व्यवहार करते हैं। घर में रहकर नंदिनी को बहुत घुटन होने लगती है और इन सबसे उसकी तबीयत पर काफी बुरा असर होने लगता है। ये सब क्या हो रहा है भगवान जी?
मैंने कभी किसी बुरे सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरे ही घर वाले मेरे साथ ही ऐसा करेंगे। मैं तो मर जाऊंगी इस दर्द भरी जिंदगी से। नंदिनी के ससुराल वाले उस पर अत्याचार करना बंद नहीं करते। उससे कभी कभी काम में देरी या गड़बड़ हो जाती है, तब वो लोग उसे खूब मारते थे। एक दिन, माँ जी, सारी फसाद की जड़ तो ये नंदिनी के पेट में पल रही छोटी बच्ची ही है। मैं तो कह रही हूँ उसके पेट में पल रहे बच्चे को ही मार दो, जिसके बाद नंदिनी ठीक से काम कर पाएगी और हमें भी किसी बात की टेंशन नहीं होगी। हाँ शिल्पा बहू, ये तूने बिल्कुल सही कहा, लेकिन हम ऐसा कैसे कर सकते हैं? हम नंदिनी के कमरे के जग में एबॉर्शन पिल्स मिला देंगे, जिसके बाद उस पानी को पीकर नंदिनी के पेट में पल रही बच्ची मर जाएगी। अरे वाह, ये तो बहुत ही शानदार आइडिया है, मान गई मैं तुझे। फिर शिल्पा नंदिनी के कमरे के जग में एबॉर्शन पिल्स मिला देती है, लेकिन बाद में जब नंदिनी पानी पीने जाती है तभी अचानक से वो जग नीचे गिरकर टूट जाता है और सारा पानी फर्श पर फैल जाता है। अरे नहीं, इसे अभी साफ करना होगा। शिल्पा और मंजू का ये प्लान तो फ्लॉप हो जाता है और नंदिनी अपनी अत्याचारी सास के अत्याचार चुपचाप झेलती रहती है। वो किसी से भी अपना दर्द नहीं बांटती और बहुत दुखी रहती है। फिर एक दिन, माँ जी, मुझे बहुत बुखार आया है, मेरे हाथों में और बदन में ताकत ही नहीं बची, मुझे डॉक्टर के पास जाने दो, मैं आपसे विनती करती हूँ। नहीं, एक बार कही गई बात तेरे पल्ले नहीं पड़ती क्या? तुझे बुखार आए या तू कोमा में जाए, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई बहाने नहीं चलेंगे। चुपचाप जाकर सारे काम खत्म कर, वरना घर से निकाल देंगे तुझे। और तुझे अच्छी तरह से पता है कि इस घर से निकाल देने पर बाहर तुझे चील कौवे खाकर खत्म ही कर देंगे। आखिर तेरा इस दुनिया में है ही कौन? <laughs> मंजू और शिल्पा बेचारी नंदिनी पर खूब हंसते हैं और नंदिनी को बहुत दुख होता है। इतनी बीमार होने के बाद भी वो ढेरों काम करती है। ऐसे ही नौ महीने बीत जाते हैं और एक दिन जब घर पर कोई नहीं होता तब नंदिनी को लेबर पेन शुरू होता है। आह, कोई है? माँ जी, जेठानी जी, आह, लगता है बच्चे के आने का समय आ गया है। नंदिनी की चीख सुनकर उसके पड़ोसी वहां पर आ जाते हैं और उसे फौरन हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। नंदिनी एक प्यारे से बेटे को जन्म देती है। बेटा हुआ है ये सुनकर नंदिनी के ससुराल वाले बहुत खुश हो जाते हैं और वो हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। हमें बेटा देने के लिए धन्यवाद नंदिनी। जैसे ही मंजू बच्चे को छूने जाती है, नंदिनी उसे रोक लेती है। नंदिनी का गुस्सेल रूप देखकर सभी लोग चौंक जाते हैं। मैं अपने बेटे पर तुम जैसे हैवानों का काला साया पड़ने ही नहीं दूंगी। तुम लोगों का इस बच्चे पर कोई हक नहीं है, क्योंकि ये मेरा बेटा है और तुम लोग मेरे अपने हो ही नहीं। अगर अपने होते तो मेरे साथ इतना अत्याचार कभी नहीं करते। लेकिन नंदिनी, हमें लगा कि पंडित जी की बात सच है, इसीलिए बेटा। उतने में वहां पर पड़ोसी पुलिस वालों को साथ लेकर आते हैं और पुलिस ऑफिसर उन तीनों को गिरफ्तार कर लेते हैं। ये ये आप क्या कर रहे हैं? हमने क्या किया है? फिजिकल वायलेंस के केस में आप तीनों को गिरफ्तार किया जाता है। आपके पड़ोसी इस बात के गवाह है। जब तक नंदिनी चुप थी, हम भी चुप थे, लेकिन अब नंदिनी खुद के लिए लड़ रही है, इसीलिए हम उसकी लड़ाई में उसका साथ देंगे। इनके घर से तो हमेशा चीखने चिल्लाने की ही आवाज आती थी। इन्होंने इस बेकसूर नंदिनी पर बहुत ही बेरहमी से अत्याचार किया है। फिर पुलिस उन तीनों को ले जाती है और उस दिन के बाद से नंदिनी अपने बेटे को संभालते हुए टिफिन सर्विस का काम जारी रखती है और उसी से उस बच्चे का पालन पोषण भी करती है। जानकी को अपने आसपास सफाई से भरा और खुशबूदार वातावरण ही पसंद आता है। उसे गंदगी से सख्त नफरत होती है। उसके घर में एक नई बहू भी आई होती है, जिसका नाम पद्मा होता है। पद्मा वैसे तो रूप रंग और चाल चलन से बहुत अच्छी होती है, पर उसे दिन रात लगातार पाद मारने की गंदी आदत होती है। एक दिन, अरे बहू, बहुत नींद आ रही है, ये झाड़ू लगाने के बाद मेरे लिए एक बढ़िया सी गर्मा गर्म अदरक वाली चाय बनाना। जी माँ जी, जरूर। तभी जानकी उबासी देती है कि अचानक से पद्मा एक जोरदार गंदी बदबू वाला पाद मारती है, जिसकी गंदी बदबू सीधे जानकी के खुले मुंह और नाक में घुस जाती है। हाय हाय हाय, अरे बहू, ये तूने क्या कर दिया? अपनी सास के सामने ही सीना तान के पाद मारते हुए तुझे शर्म नहीं आती? छी, नालायक कहीं की। तेरे पाद मारने की गंदी बदबू मेरे पूरे मुंह और नाक में घुस गई है। माँ जी, मुझे माफ कर दीजिए, वो मैंने आज ढेर सारा बाहर का खाना खा लिया था, इसीलिए शायद गैस हो गई। बहू, कान खोलकर सुन ले, मुझे गंदी बदबू की एलर्जी है और अगर आइंदा से तूने मेरे सामने पाद मारने की जुर्रत भी की तो मैं तेरी ऐसी बैंड बजाऊंगी कि तू बस देखती ही रह जाएगी। सॉरी माँ जी। फिर रात में प्रीतम और पद्मा दोनों रोमांस कर रहे होते हैं कि तभी पद्मा एक धुआंधार पाद छोड़ देती है, जिससे पूरे कमरे में उसके पाद की बदबू फैल जाती है। उस बदबू के कारण प्रीतम फौरन पद्मा से दूर भागता है और उस चक्कर में वो धड़ाम करके नीचे गिर जाता है। छी पद्मा, इतनी गंदी बदबू तो हमारे गली के कूड़ेदान से भी नहीं आती जितनी तुम्हारी पाद की बदबू है। ऐसा क्या खाती हो तुम? सॉरी प्रीतम, वो मैंने आज कुछ ज्यादा ही फास्ट फूड खा लिया था, इसीलिए थोड़ी सी गैस हो गई। मैं एक मिनट भी नहीं रुक सकता इस कमरे में। अगर मैं थोड़ी देर भी यहाँ रहा तो मेरा दम घुट घुट कर मैं तो यही मर जाऊंगा। तुमने तो मेरा सारा मूड ही ऑफ कर दिया। लेकिन प्रीतम, मेरी बात तो सुनो। एक दिन मोहल्ले में जब पद्मा सब्जी खरीदने जाती है तब भी वो ठुमक ठुमक कर पाद मारते हुए जाती है। ये सब देखकर गली की सारी औरतें अपने नाक पर हाथ लगा देती है और बाद में जानकी से कहती है, अरे ओ जानकी बहन, गली में आधा प्रदूषण तो तुम्हारी पाद मारने वाली बहू ने ही फैला रखा है। <laughs> बेचारी जानकी, इसके तो भाग ही फूटे जो इसके नसीब में पदोड़ी बहू आई। हमें तो भूल कर भी अपने घर पर मत बुलाना। जो लड़की अपनी गली में ही इतने एटम बम फोड़ते हुए जाती है वो घर पर तो हर एक मिनट में अपने पात के पटाखे फोड़ती होगी। <laughs> जानकी उन औरतों के सामने कुछ नहीं कह पाती और शर्मिंदा होकर वहां से निकल जाती। लेकिन सच तो यही होता है कि दिन ब दिन पद्मा के पाद मारने की गंदी आदत के कारण घर में बहुत ही गंद फैल रहा होता है। पद्मा दिन रात हर एक एक घंटे में कुछ ना कुछ तला और भुना हुआ और चटर पटर खाना खाती ही रहती, जिससे उसे हर वक्त गैस होती रहती है। एक दिन जानकी घर में हर तरफ ढेर सारी अगरबत्तियां लगाती है और हर तरफ एयर फ्रेशनर भी छिड़काती है, लेकिन पद्मा की एक पात से ही पूरे घर में बदबू फैल जाती है। अरे नास पिटी करम जली, सत्यानाश हो तेरा।
इतने सारे धूप अगरबत्ती लगाए थे मैंने, हर तरफ एयर फ्रेशनर भी छिड़का था मैंने, उसके बाद भी तेरे ताकतवर बदबूदार पाद ने इन सब की खुशबू को ही मिटा दिया। हम्म, मैं तो तंग आ गई हूँ तुझसे। और नहीं तो क्या माँ। माँ जी मुझे माफ कर दीजिए, वो मैंने। बस बहुत हो गया ये तेरा नाटक। अरे पाद तो हर कोई मारता है, लेकिन तेरे पाद का टेप तो हर एक मिनट में बजता रहता है। धड़ाम धुड़ुम धड़ाम धुड़ुम, दिन रात तो घर की घर में ही बम फोड़ती रहती है। माँ जी अब पाद को मैं ये थोड़ी ना बोल सकती हूँ कि ओ my dear पाद तू अभी आ जा, वो तो नेचुरल है ना, कभी भी कहीं भी निकल जाता है। चुप हो जा तू, तेरे जहरीले पाद की जहरीली बदबू तू ही सूंघती बैठ। आज के बाद अगर तूने बाहर का कुछ खाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और आज से मैं भी तुम्हें कोई पैसे नहीं दूंगा ताकि तुम बाहर का ना खा सको। और मैं भी इसे घर में ही कैद करके रखूंगी ताकि ये बाहर जाकर कुछ ना खा सके। कभी समोसे तो कभी चाउमीन, कुछ भी खाती है और मेरे पवित्र सुगंध भरे घर को अपनी पात से अपवित्र कर देती है। तेरी पात के कारण तो लोगों की मौत हो जाएगी एक दिन। इतनी भयंकर पाद मारती है तू, बेवकूफ कहीं की। फिर पद्मा के घर वाले उस पर बहुत पाबंदियां लगा देते हैं। उसे प्रीतम पैसे नहीं देता और जानकी भी उसे घर से बाहर ही नहीं निकलने देती। तब वो फोन से बाहर का खाना ऑर्डर करती है और अपने पति के गुल्लक को फोड़कर पैसे निकालती है। ये गुल्लक तो कब से यहाँ पड़ा है, प्रीतम तो इसे कभी चेक भी नहीं करता। मैं अभी इसमें से पैसे ले लेती हूँ और बाद में सेम टू सेम ऐसा ही गुल्लक लाकर मैं फिर से उसमें पैसे डाल दूंगी। डिलीवरी बॉय खिड़की के पास आकर पद्मा को खाना देता है। वाह वाह वाह, नूडल्स, शेवपुरी, कचौरी, पिज्जा, बर्गर और मेरे फ्राइड मोमोज, वाह मजा ही आ गया। ये चिप्स भी बहुत पसंद है मुझे। आधे आइटम्स तो मैं अब भी खा लेती हूँ और आधे को छुपा कर मैं बाद में खा लूंगी। इस तरह पद्मा खाने को छुपा छुपा कर बाद में खाती रहती है और घर में किसी को कुछ पता भी नहीं चलता। एक दिन प्रीतम का एक दोस्त उसके घर आने वाला होता है। तभी आज मेरे दोस्त आने वाले हैं घर पर, वो दोनों विदेश से आए हुए हैं, प्लीज उनके सामने पाद मत मारना वरना मेरी इज्जत की तो पूरी वाट ही लग जाएगी। टेंशन मत लो प्रीतम, चिल, मैं नहीं पादूंगी। थोड़ी देर में प्रीतम के दोस्त आ जाते हैं और जब पद्मा उनको नाश्ता परोसने जाती है तब वो एक तेज आवाज वाली पाद मारती है जिसकी बदबू बहुत ही गंदी होती है। सभी अपने नाक पर हाथ रख लेते हैं और प्रीतम के दोस्त उस पर खूब हंसते हैं। <laughs> क्या प्रीतम, ला लाकर तू हमारे लिए पाद मारने वाली भाभी लाया। Not fair यार। भाभी जी, आपने तो पाद मारने के रिकॉर्ड ही ब्रेक कर दिए। इतनी तेज आवाज़ और इतनी गंदी बदबू वाला पाद मैंने शायद ही कभी सूंघा और सुना होगा। <laughs> इतना कहकर प्रीतम के दोस्त फ़ौरन वहाँ से चले जाते हैं और प्रीतम बहुत गुस्सा हो जाता है। जिसका डर था वही हुआ माँ। मुझे पूरा यकीन है, ये पद्मा छुप छुप कर बाहर का खाना खाती होगी। ये अपनी हरकतों से बिल्कुल भी बाज नहीं आने वाली। अरे चुड़ैल, मेरी ना सही, लेकिन अपने पति की तो लाज रख लेती। बेशरम कही कि तेरा नाम पद्मा नहीं, पादमा होना चाहिए था। हम्म, नाक में दम करके रखा है इसने तो। अगर तूने जल्द से जल्द अपनी इस पाद मारने की गंदी आदत को नहीं सुधारा तो मैं तुझे तेरे मायके भिजवा दूँगी। सॉरी माँ जी, सॉरी प्रीतम, मैंने जानबूझकर कुछ नहीं किया। पाद तो पाद होता है ना, कभी भी निकल सकता है। बंद करो अपनी ये घिसी पिटी बकवास। हर वक्त बस तुम्हारे पास एक ही जवाब होता है, तुम कभी नहीं सुधरने वाली। और अगर ऐसा ही चला तो यहाँ से सीधा मायके ट्रांसफ़र हो जाओगी, तब तुम्हारी आँखें खुलेगी। फिर एक दिन पद्मा, प्रीतम और जानकी तीनों कार में सवार होकर एक रिश्तेदार के यहाँ शादी के लिए जा रहे होते हैं। तभी अचानक से एक सुनसान रास्ते पर उनकी गाड़ी के सामने कुछ गुंडे आ जाते हैं और वो तीनों को किडनैप करके एक जगह पर बंद कर देते हैं। तीनों के हाथ पांव भी बाँध दिए जाते हैं। अब हम क्या करेंगे? यहाँ से कैसे निकलेंगे? नहीं, यहाँ से कैसे भी करके निकलना होगा और अपने गहने और पैसे को भी लेना होगा। क्या करूं, क्या करूं? अब तो एक ही रास्ता है, मेरा पाद ही इन सबको मात दे सकता है। फिर पद्मा ज़ोर लगाकर पाद मारती है और तभी पद्मा की पाद की बदबू सूंघकर सभी गुंडे बेहोश हो जाते हैं और उतने में पद्मा, प्रीतम और जानकी तीनों जैसे तैसे वहाँ से बच निकलते हैं। घर आने के बाद, बहू, आज पहली बार तेरे पाद के कारण कुछ अच्छा हुआ है। हाँ पद्मा, आज तुम्हारे पाद के कारण हमारी जान भी बच गई और गहने और पैसे भी मिल गए। मेरे पाद के कारण आज कुछ अच्छा हुआ है, लेकिन मुझे समझ में आ गया है। माँ जी, प्रीतम, मुझे माफ कर दो। मेरे पाद मारने की बुरी आदत के कारण आप दोनों को बहुत सहना पड़ा, लेकिन अब नहीं। आज मैं आप दोनों से एक वादा करती हूँ कि मैं आज के बाद बाहर का खाना कम कर दूँगी और दिन में सिर्फ़ दो बार ही खाना खाऊँगी और वो भी घर का बना हुआ खाना खाऊँगी। ये हुई ना बात। बहुत खूब बहू, देर आए दुरुस्त आए, आखिर तेरी अक्ल तो ठिकाने पर आ गई। और इस तरह उस दिन के बाद से पद्मा बाहर का खाना खाना पूरी तरह कम कर देती है और सिर्फ़ घर का पौष्टिक खाना ही खाती है, जिसके चलते उसके नॉन स्टॉप पाद मारने की बुरी आदत भी छूट जाती है।